हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को बताऊंगा विंडो 11 इंस्टॉल करते वक्त एरर शो कर रहा है। तो चलिए आज मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा किस तरह से एरर इसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए विंडो पहले मैं आपको एरर शो करके दिखाता हूं किस तरह का एरर शो होता है। तो आप यहां से इसको रन करना, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक चेंज ऑप्शन है, ठीक है ना। यहाँ पे एक्सेप्ट करके यहाँ पे चेंज not right करके डाउनलोड करके दोनों यहाँ पे चेक करके दिखाऊंगा आपको, इंस्टॉल नहीं होगा। नहीं, देखिए यहाँ पे this PC can't run window 11 friends, ठीक है। आपका दूसरा ऑप्शन भी करके मैं दिखाऊंगा, यहाँ पर भी सेम एरर करके आएगा, आपको इंस्टॉल नहीं होगा फ्रेंड्स। तो मैं पहले आपको दिखाता हूँ कि इस तरह से। देखिए यहाँ पर भी आ गया this PC can't run window 11 friends, ठीक है। इस स्टेप पर भी एरर शो हो गया, ठीक है। तो यहाँ से, ठीक है, यहाँ से क्लोज हो गया फ्रेंड्स, ठीक है ना। आप जिस ड्राइव में आप ISO window 11 रखे हो आप, ठीक है, इसी ड्राइव में आप एक फोल्डर बनाना, ठीक है, विंडो 11 के नाम से फ्रेंड। यहाँ पे राइट क्लिक के एक फोल्डर क्रिएट करना विंडो 11 के नाम से, ठीक है। फिर उसके बाद जिसमें तुम आपका विंडो होगा ये सारी फाइलें कॉपी कर लेना बूटेबल वाला, ठीक है। इसको यहाँ से सेलेक्ट करके पूरा कॉपी कर लेना। कॉपी करके आप जो फोल्डर बनाया हो उस फोल्डर में ले जाके पेस्ट कर देना इसको। पेस्ट करने के बाद थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पे। कंप्लीट होने के बाद मैं एक आपको फाइल, ये देखिए फ्रेंड्स, ये डाउनलोड हो गया फाइल। मैं आपको जो एरर करके शो कर रहा था उसके लिए मैं एक फाइल डाउनलोड करके रखा हूँ। यहाँ पे देखिए फिक्स, यहाँ इस फाइल को आप डिस्क्रिप्शन बोर्ड से आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके इसको कॉपी करके मैं दिखा देता हूँ। देखिए इस फाइल को कॉपी कर लेना आप। फिर जो विंडो आप रखा है सोर्स में जाके आप इसको पेस्ट कर देना फ्रेंड्स, ठीक है। फिर उसके बाद रिप्लेस कर देना यहाँ से।
फिर आप रन कराते हैं, ठीक है, 100% आपका रन कंप्लीट होगा फ्रेंड्स। मैं आपको रन करके दिखाता हूँ आप। तो देखिए मैं उस फाइल को पेस्ट करके सोर्स में अब दोबारा से रन कराया हूँ विंडो 11 को। तो देखिए फ्रेंड्स, इंस्टॉल विंडो 11 का ऑप्शंस आ गया यहाँ पे, ठीक है। दोनों का मैं दिखा के करता हूँ आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, इंस्टॉल का ऑप्शंस आ गया, सक्सेसफुल हो गया फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप एरर विंडो 11 का सॉल्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे रेडी टू इंस्टॉल आ गया आपका। इस तरह से आप विंडो 11 एरर जो शो कर रहा था, इस तरह से आप एरर सॉल्व करके इंस्टॉल कर सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए इंस्टॉल मोड में आ गया। यहाँ पे देखिए इंस्टॉल विंडो 11 प्रो करके भी है, यहाँ पे दिखा दिया रेडी मोड इंस्टॉल फ्रेंड्स। तो इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो I hope अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, कमेंट और हमारे चैनल को जरूर SUBSCRIBE करिएगा friends।
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with